बच्चे यहाँ पर हम लोग thermodynamics की प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर रहे हैं। ठीक है, numericals बेसिकली हम लोग कर रहे हैं। तो पहला न्यूमेरिकल आपको देखो क्या बोलता है। इसने बोला है 5 mole of oxygen is expanded from the 1 litre to the 10 litre at 300 kelvin temperature, then which relation is correct? Delta E equal to 0, delta H equal to 0, W equal to 0, या फिर आपके पास डेल्टा एस आपके पास 0 होगा। ध्यान से देखो आपको दिया क्या है। देखो एन की वैल्यू बेटा इसने कितना बोला, 5 मोल बोला, एक्सपेंशन बोला है साथ में, लिख लो जो चीजें दी हैं। इसने वॉल्यूम दिया है आपके पास, पहले 1 लीटर थी बेटा, वी टू आपके पास कितना हो गया, 10 लीटर थी। साथ में टेम्परेचर आपको दिया है वो कितना है, 300 केल्विन है। अब ये क्या बोलता है, रिलेशन की बात करता है। देखो डेल्टा ई है आपके पास, इंटरनल एनर्जी चेंज है, डेल्टा एच आपके पास है, एंथैल्पी चेंज आपके पास है बेटा। तो आपने पढ़ा है ना डेल्टा एच किसके इक्वल होता है, डेल्टा ई प्लस में delta N G R T के इक्वल आपके पास होता है बेटा। ठीक है, अब ध्यान से सम-, अ, अ, देखना, एक बात, बात को देखना। यहाँ पर अगर आप थोड़ा सा गौर करेंगे बेटा तो एन देखो इसमें चेंज कहाँ पर है, सिर्फ वॉल्यूम के अंदर चेंज है। मतलब एन की वैल्यू एज इट इज है, एन की वैल्यू में कोई चेंज नहीं है, जितना पहले था बाद में भी उतना है। टेम्परेचर में कोई चेंज नहीं है, जितना टेम्परेचर पहले था उतना ही आपके पास है। इसका मतलब अगर एन आपके पास सेम है बेटा तो डेल्टा एन आपके पास क्या हो जाएगा, वो आपके पास जीरो हो जाएगा ना। मतलब पहली सिचुएशन में एन की वैल्यू 5 है, सेकंड वाली में भी एन की वैल्यू 5 है, तो चेंज कितने का हुआ, जीरो को हुआ। मतलब डेल्टा एन जी आपके पास बेटा कितना हो गया, जीरो हो गया। अगर ये जीरो हो जाएगा तो डेल्टा एच किसके इक्वल हो जाएगा, डेल्टा ई के इक्वल हो जाएगा। लेकिन हमें पता है कि टेम्परेचर भी बेटा सेम है, अगर टेम्परेचर सेम रहेगा तो डेल्टा ई क्या हो जाएगा, ये भी आपके पास जीरो हो जाएगा। मतलब ओवरऑल डेल्टा एच आपके पास क्या होगा बेटा, जीरो हो जाएगा। मतलब डेल्टा ई भी जीरो, डेल्टा एच भी जीरो बेटा आपके पास। तो यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट का सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, वॉल्यूम चेंज हो रही है, वर्क डन जीरो नहीं रहेगा, एंट्रोपी भी आपके पास जीरो नहीं रहेगी। तो ये आपका आंसर था फर्स्ट का, थर्ड आंसर आपके पास है। देखिए सेकंड क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। सेकंड क्वेश्चन के अंदर आपको बोलता है बेटा 90 ग्राम वाटर इज वेपराइज्ड। वाटर आपका एज अ लिक्विड से आपके पास गैसियस स्टेट में जा रहा है, आपको डेल्टा एन जी निकालना है। देखो क्या दिया है, वाटर आपके पास है बेटा लिक्विड से वेपर की तरफ आपके पास है, ठीक है, ये वेपर्स आपके पास बन रहे हैं, आपको डेल्टा एन जी निकालना है। और साथ में कितना दिया है, पानी आपको 90 ग्राम दिया है। ठीक है, अब देखो ध्यान से समझो, जब जब आपको बेटा ग्राम के अंदर ये दिया हुआ होगा ना, तो इसका मतलब आपको हमेशा पहला काम क्या करना है, नंबर ऑफ मोल्स निकालने हैं। अब देखो वाटर का गिवन मास अपॉन में क्या होता है, मोलर मास आपके पास। अब गिवन मास कितना है, 90 ग्राम, और आपके पास मोलर मास कितना है, 18 आपके पास है बेटा।
ठीक है, अब आपने क्या किया, नब्बे अपॉन में एटीन किया, आंसर कितना आएगा आपके पास, अ, अठारह पंजे नब्बे होता है, मतलब पांच मोल आपके पास आ गए। ठीक है, तो पांच मोल आपके पास क्या हो रहे हैं बेटा, लिक्विड के वेपराइज्ड हो रहे हैं। अब देखो ये भी एक था, ये भी आपके पास एक था, तो यहाँ पे एक अगर आपके पास है वाटर, देखो लिक्विड आपके पास है बेटा, आपके पास इधर क्या है, गैसियस है। हम क्या करते हैं, डेल्टा एन जी जब काउंट करते हैं तो नंबर ऑफ मोल्स किसके होते हैं, प्रोडक्ट के माइनस में number of moles of reactant के होते हैं। लेकिन किस स्टेट में होता है, गैसियस स्टेट में होता है। अब रिएक्टेंट के अंदर तो कोई गैसियस स्टेट है नहीं बेटा, तो ये आपके पास जीरो है। अब देखो गैसियस स्टेट में कितने हैं, पांच मोल आपके पास है, तो पांच माइनस जीरो करोगे तो आपके पास आंसर कितना आएगा, पांच आपके पास आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पर डेल्टा एन जी कितना होगा बेटा, पांच होगा, पांच आपके पास आंसर हो जाएगा। क्लियर है? अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, इसने बोला है two litre of the gas, मतलब दो लीटर वॉल्यूम आपको दी है, इज एक्सपेंडेड, एक्सपेंशन हुआ है against an external pressure of two ATM, ATM pressure कितना है, टू एटीएम है, अप टू ट्वेल्व लीटर, मतलब आपको वी वन दे दिया बेटा टू लीटर, वी टू आपको दे दिया बारह लीटर, आपको एक्सपेंशन की कंडीशन दी है साथ में, ठीक है, और आपको प्रेशर दे दिया टू एटीएम प्रेशर। ठीक है, आगे इसने बोला है अगर ये सारी चीजें हैं तो आपको वर्क डन निकालना है, किस में निकालना है बेटा, जूल के अंदर आपको निकालना है। तो ये सिचुएशन आपके पास है। क्लियर है? अब देखो सीधा सा है, P हमें दिया है बेटा, P हमारे पास है, V हमारे पास है, चेंज इन वॉल्यूम, आपको W निकालना है, सीधा सा फॉर्मूला है। W किसके इक्वल होता है, माइनस P डेल्टा V के इक्वल है, मतलब minus P V two minus V one के इक्वल है। अब माइनस क्यों लगाया है, ध्यान में रखो, माइनस क्यों लगाया है, क्योंकि एक्सपेंशन आपके पास हो रहा है, एक्सपेंडेड लिखा है ना, अगर एक्सपेंशन होता है तो वर्क डन नेगेटिव होता है बेटा, अगर कंप्रेशन होता है तो W की वैल्यू क्या होता है, पॉजिटिव होती है कंप्रेशन के लिए। ठीक है, तो एक्सपेंशन था तो मैंने फॉर्मूले के अंदर W की वैल्यू क्या करी है, माइनस पी डेल्टा वी की है, मतलब P क्या हो गया, V two minus V one आपके पास हो गया। तो सीधा सा है, आप यहाँ पे वैल्यू को पुट करोगे, प्रेशर कितना है, टू एटीएम है, माइनस टू हो जाएगा, ट्वेल्व माइनस टू हो जाएगा, माइनस टू इंटू टेन मतलब आपके पास कितना हो गया, माइनस ट्वेंटी होगा। अब देखो ये आपको क्या करना है बेटा, एटीएम में आंसर आपके पास यहाँ पे देखो प्रेशर एटीएम के अंदर है, वॉल्यूम लीटर के अंदर है, आपको जूल में निकालना है। तो जूल के लिए हम क्या करते हैं, एटमॉस्फेरिक लीटर को अगर हम जूल में चेंज करते हैं बेटा तो क्या करते हैं, मल्टीप्लाई 101.3 हम मल्टीप्लाई करते हैं, मतलब आपके पास 2026 जूल आपके पास आंसर आ जाएगा नेगेटिव के अंदर। तो ये आपके पास हो जाएगा थर्ड क्वेश्चन। सिंपल सा क्वेश्चन था, आपका पेपर में पूछा गया क्वेश्चन है बेटा। ठीक है, अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ की तरफ।
क्वेश्चन नंबर फोर देखिए इसी सीरीज का, जहाँ पर आपको वर्क डन से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं जो अभी अभी हमने पिछले oneshot के अंदर पढ़ा था बेटा, तो सीक्वेंस में क्वेश्चंस मैंने यहाँ पे लगाए हुए हैं। तो देखो फोर्थ, फोर्थ क्वेश्चन आपको क्या बोलता है, फोर्थ के अंदर बोला है two mole of an ideal gas is expanded in the reversible and isothermal process. मतलब किसकी बात कर रहा है, एक्सपेंशन की बात कर रहा है, ठीक है, रिवर्सिबल कंडीशन में बात कर रहा है बेटा, और आइसोथर्मल आपके पास है, आइसोथर्मली रिवर्सिबली एक्सपेंशन हो रहा है, जिसके लिए वर्क डन आपके पास है। वर्क डन याद करो formula minus two point three zero three आपके पास N R T log of V two by V one, ये हमारे पास फॉर्मूला होता था, ठीक है। अब क्वेश्चन की तरफ देखते हैं, टू मोल बोला है तो सीधा सा सबसे पहले लिख लो एन की वैल्यू आपके पास टू है, ठीक है। आगे देखो क्या लिखा है, from two point two four litre to twenty two point four litre आपके पास, मतलब आपको क्या दिया है, वी वन आपको दिया है बेटा टू पॉइंट टू फोर लीटर, ठीक है, वी टू आपको दिया है ट्वेंटी टू पॉइंट फोर लीटर। आगे कहता है क्वेश्चन के अंदर find the, uh, find out the amount of work done for the expansion in calories at the three hundred kelvin temperature. मतलब टेम्परेचर है थ्री हंड्रेड केल्विन, आपको क्या करना है, वर्क डन यहाँ पर बताना है, ठीक है। तो हमने फॉर्मूला पढ़ भी लिया है, फॉर्मूला हमारे पास क्या होगा, हमें क्या करना पड़ेगा बेटा, सबकी वैल्यूज को पुट करना। तो आपके पास W है two point three zero three N R T आपके पास माइनस में है क्योंकि एक्सपेंशन है आपके पास बेटा, इसीलिए मैंने फॉर्मूले में सीधा माइनस लगा दिया है। आपके पास log of V two by V one आपके पास है, इसका मतलब माइनस टू पॉइंट, माइनस लगाना नहीं भूलना है, two point three zero three into, देखो एन की वैल्यू बेटा कितनी है, टू है, तो मल्टीप्लाई क्या करोगे, टू करोगे, ठीक है। आर की वैल्यू आपके पास क्या हो जाएगी, आप, आपकी आर की वैल्यू भी बेटा दो हो जाएगी, क्योंकि आपने किसमें क्वेश्चन के अंदर देखो कैलोरीज के अंदर पूछा है, तो आर की वैल्यू क्या लोगे, टू आप यहाँ पर लोगे। मल्टीप्लाई टेम्परेचर देखो कितना है आपके पास थ्री हंड्रेड केल्विन है, इंटू में log of V two by V one मतलब twenty two point four upon two point two four आपके पास है बेटा। आप इसको सॉल्व करोगे तो आपके पास यहाँ पर लॉग की वैल्यू, इस पूरे को सॉल्व कर लो, minus two point three zero three, यहाँ पे तीन दूनी छः, छः दूनी बारह, मतलब क्या हो गया बेटा बारह सौ हो गया। इंटू में इसको अगर आप करोगे बेटा तो यहाँ पे लॉग टेन आ जाएगा, लॉग टेन की वैल्यू आपके पास कितनी होती है, वन होती है, तो मैं यहाँ पे सीधा मल्टीप्लाई कर देती हूँ वन से, तो आपके पास आंसर आएगा two seven six three point six calories आपके पास आंसर आ जाएगा बेटा माइनस के अंदर। तो ये आपके पास वर्क डन हो जाएगा। क्लियर है? तो इजी सा क्वेश्चन था, बस आपको यहाँ पर रिवर्सिबल आइसोथर्मल एक्सपेंशन के लिए फॉर्मूला ध्यान में रखना था। हमने oneshot के अंदर बेटा जिसने नहीं पढ़ा है पहले एक बार oneshot जरूर देख लेना, आपको थोड़ा क्लियर हो जाएगा कि चैप्टर क्या बोल रहा है, कौन-कौन से फॉर्मूले हैं जो आपको ध्यान में रखने हैं क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए।
आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ आगे बढ़ते हैं बेटा। क्वेश्चन नंबर फाइव बोलता है 260 gram of zinc react with the HCl। पहली बात, जब भी कितना ग्राम आपको दिया गया है उसके आपको नंबर ऑफ मोल, हमेशा आपको सबसे पहले नंबर ऑफ मोल निकालने हैं बेटा, ठीक है। देखो जिंक दिया है तो पहला काम मैं जिंक को देखते ही नंबर ऑफ मोल निकालती हूँ, गिवन मास अपोन में मोलर मास, ठीक है। गिवन मास कितना है 260 ग्राम, और देखो क्वेश्चन के एंड में लिखा हुआ है जिंक का मोलर मास कितना होता है 60, एटॉमिक मास कितना होता है 65 ग्राम पर मोल आपके पास एक मोल के अंदर। इसका मतलब सॉल्व करोगे 65 फोर जा 260, मतलब एन की वैल्यू कितनी आ गई बेटा, 4 आ गई, ठीक है। अब देखो रिएक्शन के अंदर क्या दिया है, आपको एक रिएक्शन दे दी, जिंक ने क्या किया टू एच सी एल के साथ कंबाइन किया बेटा, आपके पास Z N C L two बनाया, एच टू आपके पास आ गया, ठीक है। अब देखो आपके पास calculate the work done, work done आपसे पूछा है कि क्या बनेगा आपके पास, तो ध्यान, ध्यान से देखो वर्क डन हमने फिर से पढ़ा है। वर्क डन का फॉर्मूला क्या होता है बेटा, पी डेल्टा वी होता है प्लस माइनस, ठीक है। और हमें पता है आइडियल सिचुएशन के लिए PV equal to NRT के इक्वल होता है। अब यहाँ पे देखो एन की बात की गई है, यहाँ पे पी और वी की बात क्वेश्चन के अंदर की क-, करी ही नहीं है, क्वेश्चन के अंदर कहीं पर भी वॉल्यूम नहीं है बेटा, तो हम इसी फॉर्मूले को यूज करेंगे कि डब्ल्यू किसके इक्वल होगा, plus minus delta N G R T के इक्वल बेटा आपके पास होगा, ठीक है। अब आपको क्या करना पड़ेगा, आपको ये देखना है कि सिस्टम किस तरह का आपके पास है, क्या हमें मतलब यहाँ पे वर्क डन किस तरह से निकलेगा। देखो डेल्टा एन जी है वो हमें निकालना है आपके पास। अब देखो एन की वैल्यू चार है, अब देखो अब आप रिएक्शन की तरफ देखो, मैं दोबारा लिख देती हूँ ताकि कोई दिक्कत ना आए। तो रिएक्शन देखो आपके पास क्या थी बेटा, जिंक आपके पास, अ, स-, अ, इसमें सॉलिड फॉर्म में है, plus two H C L आपके पास है बेटा लिक्विड फॉर्म के अंदर, प्रोडक्ट आपके पास बनता है Z N C L two आपके पास सॉलिड में और एच टू आपके पास गैस है। अब ध्यान से देखो बेटा, आपके पास यहाँ एक है, यहाँ दो है, सिंगल है, यहाँ पर एक आपके पास है, लेकिन ये सॉलिड में है, ये लिक्विड में है, ये सॉलिड में है, एच टू किसमें है, गैस में है। तो सिर्फ एच टू एक ही चीज गैस में है ना बेटा, तो वन वन के हिसाब से अगर एन की वैल्यू चार है तो यहाँ पर आपके पास एन, डेल्टा एन जी निकालोगे बेटा, वो कितना आएगा, चार माइनस जीरो कितना आएगा, चार ही तो आपके पास आएगा ना, ठीक है। आपको सिर्फ गैसियस स्टेट के अंदर बात करनी है, तो डेल्टा एन जी क्या हो गया बेटा, चार माइनस जीरो मतलब चार वैल्यू आपके पास होगी। तो डब्ल्यू की वैल्यू निकालो, आपके पास कितना बनेगा, माइनस में फोर मल्टीप्लाई टू आपके पास, अ, क्योंकि आर की वैल्यू टू लोगे कैलोरीज के अंदर, टेम्परेचर आपके पास फोर हंड्रेड है, डेल्टा एन जी की वैल्यू आपके पास फोर हो गई। सीधा सा सॉल्व करोगे माइनस बत्तीस सौ कैलोरीज आपके पास यहाँ पर आएगी, ठीक है। आपने यहाँ पे वर्क डन कैसा लोगे, एक्सपेंशन का आप यहाँ पर लोगे बेटा, ठीक है। आपके पास इधर देखो क्वेश्चन के अंदर ये पूछा गया था calculate the work done in the calories, इसीलिए मैंने यहाँ पे जो आर की वैल्यू बेटा ली है वो हमने टू ली है, याद रहेगा सभी को।